नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Pabbly Connect के इस यूट्यूब चैनल पे। आज का हमारा टॉपिक है send WhatsApp messages for new WooCommerce customers. तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम ये समझेंगे कैसे आप ऑटोमेटिकली एक कस्टमर को मैसेज भेज सकते हैं उसके व्हाट्सएप के अकाउंट पे जब भी वो एज अ कस्टमर क्रिएट हो WooCommerce में। जी हाँ दोस्तों, ये पूरा प्रोसेस आप ऑटोमेट कर सकते हैं Pabbly Connect की मदद से। अब जानते हैं प्रोसेस कैसे वर्क करता है। तो जैसा कि आप मेरी स्क्रीन पे देख सकते हैं, ट्रिगर में मैंने लिया है WooCommerce, एक्शन में मैंने लिया है इंटरेक्ट। अब इंटरेक्ट एक सीआरएम है व्हाट्सएप का, जिसकी मदद से आप व्हाट्सएप पे मैसेज भेज सकते हैं ईजिली। तो दोस्तों जब भी कोई न्यू कस्टमर रजिस्टर करेगा WooCommerce पे, अपने आप को एज अ कस्टमर क्रिएट करेगा WooCommerce पे, तो ऑटोमेटिकली उसको हम एक WhatsApp मैसेज भेज देंगे हमारे व्हाट्सएप के अकाउंट से कि वो एज अ कस्टमर क्रिएट हो गया WooCommerce पे। तो अगर आप भी ये प्रोसेस सीखना चाहते हैं तो इसके लिए मैं आपको ले चलता हूँ मेरी स्क्रीन पे।
ऑलराइट फ्रेंड्स, तो ये है Pabbly का लैंडिंग पेज और आप इस पेज पे आ सकते हैं सिंपली आपके ब्राउजर में टाइप करके pabbly dot com। यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, एक है साइन इन का ऑप्शन, दूसरा है sign up for free option. तो अगर आप एक न्यू यूजर हैं तो आपको क्लिक करना है साइन अप फॉर फ्री वाली बटन पे और आप आपका अकाउंट बना सकते हैं केवल दो मिनट में। मैं क्लिक करूंगा साइन इन वाली बटन पे क्योंकि मैं एक एग्जिस्टिंग यूजर हूं। उसके बाद दोस्तों आपको जाना है Pabbly Connect वाले डायलॉग बॉक्स में, क्लिक करना है एक्सेस नाउ और आप आ जाएंगे Pabbly Connect के डैशबोर्ड पे। यहाँ पे टॉप राइट कॉर्नर पे आपको एक ऑप्शन दिखेगा क्रिएट वर्कफ्लो का, उस पर आपको क्लिक करना है। तो एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा जो बोल रहा है एंटर वर्कफ्लो नेम here. तो यहाँ पे आपको आपकी वर्कफ्लो को कोई नाम देना है। लेट्स से मैं मेरी वर्कफ्लो को यहाँ पे नाम देना चाहता हूँ send WhatsApp messages for new WooCommerce customer. दोस्तों यही हमारा ऑब्जेक्टिव है आज का, आप आपके हिसाब से कोई भी नाम दे सकते हैं। उसके बाद आपको क्लिक करना है क्रिएट वाली बटन पे और आप आ जाएंगे ये वाली स्क्रीन पे। अब यहाँ पे आपको दोस्तों दो इंपॉर्टेंट मॉड्यूल समझना है जिनका नाम है ट्रिगर और एक्शन। तो दोस्तों ट्रिगर और एक्शन पे ही पूरा automation काम करता है। ट्रिगर बोलता है व्हेन दिस हैपन, जिसका मतलब होता है जब ऐसा हो, तो एक्शन बोलता है डू दिस, तो ऐसा कर दो। तो बेसिकली हमारा जो ट्रिगर है वो हमारे automation को स्टार्ट करता है और एक्शन में हम वो पर्टिकुलर एक्शन परफॉर्म करते हैं जो हम करवाना चाहते हैं। तो आइए ट्रिगर एप्लीकेशन चूज करते हैं जो कि है WooCommerce. यहाँ पे सिंपली टाइप करूंगा WooCommerce और नीचे हमको WooCommerce मिल जाएगा। हम इसको सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद ट्रिगर इवेंट में हमको चूज करना है न्यू कस्टमर क्रिएटेड और यहाँ पे आप देख सकते हैं हमको एक वेबहुक यूआरएल मिल गया है। अब दोस्तों वेबहुक यूआरएल की मदद से आप कोई सी भी एप्लीकेशन को Pabbly Connect से कनेक्ट कर सकते हैं। ये एज अ ब्रिज की तरह काम करता है और इसी वेबहुक यूआरएल की मदद से हम क्या करेंगे, WooCommerce और Pabbly Connect के बीच में एक कनेक्शन बिल्ड करेंगे। तो यहाँ पे आप कुछ डिटेल्स देख सकते हैं जैसे navigate to the left side bar WooCommerce settings, go to advance tab webhooks, click add webhooks button और इन डिटेल्स को आप फॉलो करके ये सेटअप कर सकते हैं। मैं आपको डायरेक्टली बताता हूँ कि पूरा प्रोसेस आपको कैसे करना है। तो सबसे पहले तो हम इस वेबहुक यूआरएल को यहाँ से कर लेंगे कॉपी और यहाँ पे आप देख सकते हैं हम नीचे शो हो रहा है वेटिंग फॉर वेबहुक रिस्पॉन्स और नोट में लिखा है now log in to the application where you have added the webhook URL and do a test submission record so that the data can be recorded here in the webhook response. तो बेसिकली दोस्तों इसका मतलब ये हुआ कि जब हमारा सेटअप कंप्लीट हो जाएगा, जब हमारा WooCommerce इंटीग्रेट हो जाएगा Pabbly Connect के साथ, तो हमको एक टेस्ट सबमिशन करना होगा, हमारे WooCommerce में एक न्यू कस्टमर क्रिएट करना होगा। इसकी मदद से हमको यहाँ पे रेस्पॉन्स रिसीव्ड होगा Pabbly Connect में। पहले हम हमारा सेटअप करेंगे, तो मैं ले चलता हूँ आपको WooCommerce पे।
उसके बाद आपको जाना है दोस्तों यहाँ पे सेटिंग्स में, जो आपको लेफ्ट हैंड साइड पे दिख जाएगा। और सेटिंग्स पे जाने के बाद आपको जाना है एडवांस वाली बटन पे। यहाँ पे एडवांस वाली बटन दिखेगी आपको ऊपर, उस पर आपको क्लिक करना है। और यहाँ पे आपको फिर जाना है वेबहुक्स पे और उसके बाद आपको क्लिक करना है ऐड वेबहुक पे। ऑलराइट, यहाँ पे आपको कुछ डिटेल्स दिखेंगी, जैसे नेम पूछ रहा है ये वेबहुक का, status, topic, delivery URL, secret, API version. यहाँ पे हम एक नेम दे देंगे, लेट्स से इस वेबहुक का नाम है व्हाट्सएप इंटीग्रेशन। ये हमने इस वेबहुक को नाम दे दिया व्हाट्सएप इंटीग्रेशन। ऑलराइट, उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, स्टेटस में यहाँ पे एक्टिव कर देना है। टॉपिक में आपको चूज करना है कस्टमर क्रिएटेड, या आपने ड्रॉप डाउन से चूज कर लेना है कस्टमर क्रिएटेड। और डिलीवरी यूआरएल में आपको वो यूआरएल डालना है जो आपने Pabbly Connect से यहाँ से कॉपी करा है। तो हमने इस यूआरएल को यहाँ से कॉपी कर लिया है और सिंपली यहाँ पे इसको कर देना है पेस्ट। उसके बाद दोस्तों आपको क्लिक करना है सेव वेबहुक वाली बटन पे और आपका जो वेबहुक है वो सेटअप हो जाएगा और यहाँ पे आपको शो होगा ऊपर वो वेबहुक अपडेटेड सक्सेसफुली। और हमारा जो Pabbly Connect का WooCommerce का जो कनेक्शन है वो भी यहाँ पे इंटीग्रेट हो गया है, वो हमारा सक्सेसफुली कनेक्ट हो गया है। जैसा कि आप देख सकते हैं रेस्पॉन्स रिसीव्ड हुआ है वेबहुक आईडी 847। अब दोस्तों आपको क्या करना है, ये रिकैप्चर वेबहुक रेस्पॉन्स वाली बटन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको क्या लिख रहा है यहाँ पे, now log in to the application where you have added the webhook URL and do a test submission. तो आइए टेस्ट सबमिशन करते हैं हम। हम चलेंगे WooCommerce पे वापस और यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ एक यूजर रजिस्ट्रेशन फॉर्म जिसमें हम एक यूजर को रजिस्टर करेंगे। तो हम ऑल फॉर्म्स पे जाएंगे। लेट्स से मैंने ये न्यू कस्टमर रजिस्ट्रेशन करके एक फॉर्म क्रिएट करा है, इसको मैं प्रीव्यू करता हूँ और इसमें एक डमी यूजर को अभी रजिस्टर करता हूँ एक एज अ कस्टमर। तो न्यू कस्टमर रजिस्ट्रेशन हमने ये फॉर्म खोल लिया, इसमें हम डिटेल्स भर देंगे, डमी डिटेल्स भरते हैं हम यहाँ पे। तो लेट्स से फर्स्ट नेम है उस यूज़र का मैक्स, लास्ट नेम हम देंगे लेट्स से उस मैक्स जॉन, और यूज़र ईमेल भी हम एक डमी ईमेल एड्रेस यहाँ पे डाल देते हैं। लेट्स से ईमेल एड्रेस है max at the rate Pabbly tutes dot com. और उसके बाद यहाँ पे हमको यूज़र का पासवर्ड डालना है। तो लेट्स से मैं एक डमी पासवर्ड डाल देता हूँ यहाँ पे, ये मैंने पासवर्ड डाल दिया। और यहाँ पे हमको फ़ोन नंबर देना है, तो यहाँ पे लेट्स से मैं एक डमी फ़ोन नंबर डाल देता हूँ। ऑल राइट, उसके बाद आपको सबमिट करना है ये फॉर्म। यूज़र सक्सेसफुली रजिस्टर्ड। तो हमने यहाँ पे एक डमी डिटेल्स भरी है एक यूज़र की कि जब भी कोई यूज़र अगर ऐसे कोई WooCommerce पे फॉर्म फिल करेगा तो उसकी डिटेल्स हमको Pabbly Connect में कैसे रिसीव होंगी। और यहाँ पे आप देख सकते हैं हमको एक पॉजिटिव रेस्पॉन्स यहाँ पे रिसीव हुआ है। यूज़र नेम मैक्स है और नीचे डिटेल्स हमको शो हो रही है, ये उसका फ़ोन नंबर है, ये हमने एक डमी फ़ोन नंबर अभी डाला है तो हमको यहाँ पे रिसीव हो गया है। उसके बाद हमको और डिटेल्स यहाँ पे रिसीव हुई है, ये हमको लास्ट नेम रिसीव हुआ है जॉन, उसका फर्स्ट नेम है मैक्स, और इधर पर हमको जो यूजर नेम है वो भी यहाँ पे रिसीव हो गया मैक्स। अब दोस्तों हमको क्या करना है, जैसे फॉर एग्जांपल ये एक यूजर, न्यू कस्टमर क्रिएट करा है हमने अभी, तो हमको व्हाट्सएप पे मैसेज भेजने के लिए हमको यहाँ पे एक्शन स्टेप में जाना है और चूज करना है एक्शन एप्लीकेशन इंटरेक्ट। ये इंटरेक्ट चूज करने के बाद हमको यहाँ पे एक्शन इवेंट भी चूज करना होगा, तो हम उसमें चूज करेंगे सेंड व्हाट्सएप टेम्पलेट मैसेज। उसके बाद आपको क्लिक करना है कनेक्ट वाली बटन पे। यहाँ पे एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो गया है जो बोल रहा है कनेक्ट इंटरेक्ट अकाउंट। तो बेसिकली इस डायलॉग बॉक्स में आपको आपका जो इंटरेक्ट का अकाउंट है उसको Pabbly Connect के साथ सेटअप करना है। तो यहाँ पे मैं जाऊँगा एड न्यू कनेक्शन के साथ और नीचे अभी हमसे पूछ रहा है एक सीक्रेट की। इसमें लिखा है you need to enter the secret key here which can be found under settings, developer settings in your Interact account. Alright, मैं आपको ले चलता हूँ इंटरेक्ट पे और यहाँ पे आपको लेफ्ट हैंड साइड पे दिखेगा सेटिंग्स का ऑप्शन। उसके बाद आपको क्लिक करना है डेवलपर सेटिंग्स पे और डेवलपर सेटिंग्स पे आप जैसे क्लिक करेंगे तो आपको सीक्रेट की मिल जाएगी आपके इंटरेक्ट के अकाउंट की। इस सीक्रेट की को आपको कर लेना है कॉपी और सिंपली Pabbly Connect में आके इसको कर देना है पेस्ट। इतना करने के बाद दोस्तों आपको क्लिक करना है सेव वाली बटन पे, तो आपका जो ऑथराइजेशन है वो यहाँ पे सक्सेसफुल हो जाएगा और जो इंटरेक्ट का अकाउंट है वो Pabbly Connect के साथ सक्सेसफुली कनेक्ट हो जाएगा। अब यहाँ पे आप कुछ डिटेल्स देख सकते हैं, जैसे कि country code, phone number, full phone number, template code name, language code, header value, body variables value and एक इंपॉर्टेंट नोट भी यहाँ पे दिख रहा है कि it is mandatory to give a value for either full phone number और for both phone number and country code. Alright, तो यहाँ पे हमारे पास ऑप्शन है दोस्तों कि या तो हम कंट्री कोड में पहले कोड डालें, उसके बाद हम फ़ोन नंबर इंसर्ट करें, और या तो हम ये वाली फील्ड चूज़ कर लें फुल फ़ोन नंबर वाली और उसमें हम नंबर इंसर्ट कर दें। तो दोस्तों आप यहाँ पे एक चीज़ इमेजिन कर रहे होंगे कि यहाँ पे हमको जो नंबर रिसीव हुआ है ये तो एक डमी नंबर है, तो ये नंबर पे मैसेज कैसे आएगा। तो यहाँ पे मैं इसको रिप्लेस कर दूंगा जब भी हम, जब मेरे को लास्ट में आपको मैसेज शो करके बताऊंगा। अभी यहाँ पे आपको क्या करना है, जब भी आप ये automation बनाएंगे तो आपको फुल फ़ोन नंबर में जो प्रीवियस स्टेप से नंबर रिसीव हुआ है उसको ही यहाँ पे मैप करना है। जो ये बेसिकली ये जो नंबर होगा वो पर्टिकुलर कस्टमर का नंबर होगा, तो आपको यहाँ पे उसको मैप करना है। अब ये जो स्टेप करिए इसको बोलते हैं मैपिंग। इसकी मदद से आप हमेशा डायनेमिक रेस्पॉन्स जनरेट कर सकते हैं। इसका मतलब ये है कि अभी मैंने ये फ़ोन नंबर मैप कर दिया यहाँ पे इस यूज़र का। अब नेक्स्ट कस्टमर कोई क्रिएट होगा अगर WooCommerce में तो उसका नंबर ऑटोमेटिकली यहाँ पर आ जाएगा और उस पर्टिकुलर नंबर पे मैसेज भेज जाएगा ऑटोमेटिकली, आपको कुछ नहीं करना है। तो मैपिंग इसलिए इंपॉर्टेंट है कि ये डायनेमिक रिस्पॉन्स में जनरेट हो जाता है, मैपिंग से रिस्पॉन्स जो होता है। अगर आप कोई भी चीज़ मैन्युअली टाइप करते हैं तो हमेशा स्टैटिक रहेगा। ऑलराइट, अब यहाँ पे हमसे पूछ रहा है टेम्पलेट कोड नेम। तो टेम्पलेट कोड नेम में लिखा है to get code name go here and click on the template. The URL of the page that opens will be in the format, this particular format H T T P S app dot interact dot A I template code name view, paste the code name here. तो आपको सिर्फ कोड नेम जो है यूआरएल में, अ, वो यहाँ पे डालना है। तो हम कोड नेम हमको कहाँ से मिलेगा, तो उसके लिए मैं आपको ले चलता हूँ इंटरेक्ट पे, और इंटरेक्ट पे जाने के बाद मैं जाऊँगा टेम्पलेट्स पे। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत सारी टेम्पलेट्स जो मैंने क्रिएट करी हैं, और अभी रिसेंटली मैंने एक टेम्पलेट क्रिएट करी है WooCommerce कस्टमर करके, इसको मैं ओपन करता हूँ। और आप भी ऐसी टेम्पलेट क्रिएट कर सकते हैं, ये बहुत ईजी है। इसमें आपको कुछ नहीं करना है, आपको टेम्पलेट पे जाके यहाँ पे क्रिएट न्यू पे क्लिक करना है, तो आप टेम्पलेट्स क्रिएट कर सकते हैं। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने एक स्टैंडर्ड मैसेज भी ड्राफ्ट करके रखा है हेलो, और यहाँ पे वन दिख रहा है। बेसिकली जो वन है ये वेरिएबल्स हैं, बॉडी वेरिएबल्स हैं, जिसपे हम अभी आगे बात करेंगे। Thank you for registering yourself as our customer. You can use your user name to to log in any time. Enjoy life time access in our store and explore great products. You all you will also receive special offers and discount here. Thanks and regards. तो बेसिकली दोस्तों ये जो मैसेज है पूरा ये मैंने मैन्युअली टाइप करा है जैसे, तो ये हर यूज़र को यही मैसेज जाएगा। बस ये जो बॉडी वेरिएबल वाला जो पार्ट है यहाँ पर वो वैल्यू चेंज हो जाएंगी अगर हम यहाँ पे डेटा करेंगे मैप बॉडी वेरिएबल्स में। तो ये इसलिए मैपिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पे आपको क्या करना है दोस्तों, मैं आ गया हूँ यहाँ पे इंटरेक्ट के टेम्पलेट पे, और उसके बाद आपको जो टेम्पलेट कोड है वो आपको यहाँ से यूआरएल से कर लेना है कॉपी। ये आपको यूआरएल में मिल जाएगा ऊपर, इसको यहाँ से कर लेना कॉपी और सिंपली Pabbly Connect में आके टेम्पलेट कोड नेम में इसको कर देना है पेस्ट। उसके बाद लैंग्वेज कोड भी हमको यहाँ पे डालना है, तो लैंग्वेज कोड में लिखा है get here to get the language code. For example code for English is E N and for English U S is E N underscore U S. तो हमारी टेम्पलेट का जो कोड है वो इंग्लिश लिया है मैंने, तो हम सिंपली इसमें टाइप कर देंगे ई एन। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं, अ, हेडर वैल्यू, तो हेडर वैल्यू तो मैंने यहाँ पे नन रखा है तो इसको मैं इग्नोर कर दूंगा। अब मेन चीज़ आती है बॉडी वेरिएबल्स, यहाँ पर आपको डेटा बहुत अच्छे से मैप करना है। तो let's say इधर पर टेम्पलेट में बॉडी वेरिएबल्स में जैसा मैंने आपको बताया हेलो के बाद ये बॉडी वेरिएबल्स हैं, तो हेलो के बाद हम इसका नेम इंसर्ट कर देंगे बॉडी वेरिएबल्स में। और thank you for registering yourself as a customer, you can use your user name. तो बेसिकली टू की जगह हमको यहाँ पे यूज़र नेम डालना है उस पर्टिकुलर कस्टमर का। तो हम आ जाएंगे इसमें Pabbly Connect में और बॉडी वेरिएबल्स में प्रीवियस स्टेप से हम डेटा करेंगे मैप। तो सबसे पहले हमको नेम मैप करना है, तो नेम हमको रिसीव हुआ है यहाँ पे, तो ये उसका फर्स्ट नेम है मैक्स, उसके बाद हम स्पेस देंगे और लास्ट नेम है उसका जॉन, तो हम यहाँ पे लास्ट नेम भी उसका कर देंगे मैप। उसके बाद दोस्तों आपको करना है एक कॉमा इंसर्ट और बिना कोई स्पेस दिए आपको प्रीवियस स्टेप पे फिर चलना है, ये यूजर नेम है मैक्स, आपको ये कर देना है मैप। अब ये जो पूरा प्रोसेस है इसको बोलते हैं मैपिंग। ये मैंने आपको पहले भी समझाया कि मैपिंग की मदद से आप डायनेमिक रिस्पॉन्स जनरेट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल अभी जॉन मैक्स से नेक्स्ट टाइम अगर जॉन मिल्टन करके कोई यूजर क्रिएट होता है WooCommerce में, तो उस, उस पर्टिकुलर पर्सन को मैसेज चला जाएगा। इसलिए मैपिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे position of C T A button आप ऐड कर सकते हैं, value of variables in dynamic U R L भी आप ऐड कर सकते हैं। ये मैंडेटरी फील्ड्स नहीं है इसलिए मैं इसको इग्नोर करके सिंपली क्लिक करता हूँ save and send test request वाली बटन पे। ऑल राइट, तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमको एक पॉजिटिव रिस्पॉन्स यहाँ पे रिसीव हुआ है। यहाँ पे हमको फ़ोन नंबर शो हो रहा है जो कि एक डमी फ़ोन नंबर है, उसको अभी हम रिप्लेस करेंगे जिससे मैं आपको व्हाट्सएप पे मैसेज शो कर पाऊँ। ये मेरा पर्टिकुलर व्हाट्सएप का अकाउंट है। अब पूरा जो प्रोसेस आपको automation बनाना है वो इस तरह बनाना है। जो भी आप टारगेट कस्टमर होगा आपका, उसका नंबर आपको यहाँ पे मैप करना है। अभी मैं इसको, अ, मैनुअली टाइप कर दूंगा क्योंकि मैं आपको, आपको बताना है कि मैसेज कैसे आता है व्हाट्सएप पे। तो यहाँ पे आप और डिटेल्स देख सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे टेम्पलेट शो हो रहा है, WooCommerce कस्टमर टेम्पलेट का कोड था, और उसके बाद हमारे हमको लैंग्वेज, अ, कोड शो हो रहा है E N Max John, Max उसका यूज़र नेम है। अब दोस्तों यहाँ पे मेरा नंबर डाल देता हूँ जिससे मैं आपको एक मैसेज शो कर पाऊँ व्हाट्सएप पे। ये मैंने यहाँ पे मेरा नंबर डाल दिया है दोस्तों। अब उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, फिर से क्लिक करना है save and send test request वाली बटन पे, तो मेरे को यहाँ पे रेस्पॉन्स रिसीव्ड हो जाएगा। जैसा कि आप देख सकते हैं मेरे को यहाँ पे नंबर चेंज होके आ गया है, यहाँ पे मैंने मेरा नंबर डाल दिया है। अब दोस्तों क्या करना है, आपको व्हाट्सएप पे ले चलता हूँ और दिखाता हूँ कि मैसेज हमको रिसीव्ड हुआ है कि नहीं। और जी हाँ दोस्तों, आप देख सकते हैं हमको एक मैसेज यहाँ पे रिसीव्ड हो गया है। Hello Max John, thank you for registering yourself as our customer. You can use your user name Max to log in any time. Enjoy life time access and explore great products. You will also receive special offers and discounts here. Thanks and regards. तो दोस्तों इस तरह आप आपके टारगेट कस्टमर को मैसेज भेज सकते हैं जब भी वो WooCommerce में एज अ कस्टमर क्रिएट हो। तो दोस्तों ये पूरा प्रोसेस दो स्टेप का समराइज करता हूँ। इस प्रोसेस में हमने क्या करा है, तो सबसे पहले हमने इसमें ट्रिगर में लिया है WooCommerce और ट्रिगर इवेंट में हमने लिया न्यू कस्टमर क्रिएटेड, एक्शन में हमने लिया है इंटरेक्ट और एक्शन इवेंट में हमने लिया है सेंड व्हाट्सएप टेम्पलेट मैसेज। और यहाँ पे लिखा है इंस्टेंट, इसका मतलब ये कि ये पूरा जो automation है इंस्टेंटली अपना काम करता रहेगा। अब यहाँ पे मैं आपको रियल टाइम में टेस्ट करके बताता हूँ कि जब भी कोई नेक्स्ट कस्टमर क्रिएट होगा WooCommerce में तो उसको कैसे मैसेज जाएगा हमारे इस व्हाट्सएप अकाउंट में। तो मैं आपको ले चलता हूँ WooCommerce पे। ओके फ्रेंड्स, तो यहाँ पे हम एक डमी डिटेल्स फिल कर देते हैं। लेट्स से हम यहाँ पे फिल करता हूँ एक्स वाई जेड, उसका फर्स्ट नेम है, और यहाँ पे यूजर टाइप कर देता हूँ लास्ट नेम में। उसका ईमेल एड्रेस है लेट्स से X Y Z at the rate Pabbly tuts dot com और एक पासवर्ड दे देंगे हम रैंडम, और यहाँ पे मैं एक रैंडम फ़ोन नंबर डाल देता हूँ। ऑलराइट, क्लिक करूँगा सबमिट वाली बटन पे और यहाँ पे आप देख सकते हैं यूज़र सक्सेसफुली रजिस्टर्ड। अब हमको चेक करना है हमारा व्हाट्सएप का अकाउंट कि हमको ये यूज़र, इस यूज़र को मैसेज रिसीव हुआ है कि नहीं। तो मैं आपको ले चलता हूँ मेरे व्हाट्सएप पे। तो आप देख सकते हैं hello X Y Z user, thank you for registering yourself as our customer, you can use your user name X Y Z to log in any time. तो दोस्तों इस तरह आप ये पूरा प्रोसेस कर सकते हैं। ये दो स्टेप का प्रोसेस है, इसमें कोई भी कोडिंग स्किल्स का उपयोग नहीं करा है हमने। तो अगर आप भी इस प्रोसेस पे काम करना चाहते हैं या इस वर्कफ्लो को टेस्ट करना चाहते हैं तो इस वर्कफ्लो की जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो आप सेम वर्कफ्लो को क्लोन करके उस पर काम कर सकते हैं। अगर दोस्तों आपको इस वर्कफ्लो में कोई भी डाउट है तो आप मेरे को कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। Thank you.
यही नहीं दोस्तों, आप और भी इंटीग्रेशन बना सकते हैं Pabbly Connect की मदद से, और आप हमको मेल कर सकते हैं support at the rate Pabbly dot com पे। अगर आपकी कोई क्यूरीज हैं या कोई डाउट है तो आप हमको मेल कर सकते हैं forum at the rate Pabbly dot com पे। और अगर आपको कोई प्राइस रिलेटेड इशू है तो आप इस लिंक पे जा सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.